Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Shruti and welcome to Shrutimakeover. तो गाइस आज मैं आप सभी के लेके आई हूँ beginners series में आई मेकअप कैसे करते हैं, आई मेकअप क्या होता है, ट्रांजिशन कलर क्या होता है, मैट कलर क्या होता है, शिमरी कलर क्या होता है एंड किस तरह से हम आई मेकअप करते हैं। सो, ये बिगनर्स के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। आप मेरी आई मेकअप को देख सकते हो एंड अगर आपको थोड़ा बहुत मेकअप का नॉलेज होगा तो आप पता कर लोगे बहुत अच्छा आई मेकअप हुआ है बहुत फिनिशिंग के साथ। सो, मैंने बिगनर्स के लिए ये वीडियो बनाया है ताकि आपकी हेल्प हो किस तरह से हम आई मेकअप करते हैं, कैसे हमको कलर लेना है, कौन सा फर्स्ट शेड होता है, सेकेंड शेड होता है। सो, अगर आप इंटरेस्टेड है या फिर जानना चाहते हैं आई मेकअप कैसे करते हैं तो प्लीज इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। एंड बेस मेकअप की वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे चली गई है, जो कि फर्स्ट वीडियो थी beginners series की, जो कि आप देख सकते हो मैंने बहुत अच्छा बेस क्रिएट किया है। सो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, आप चेक कर लीजिएगा। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं हम किस तरह से आई मेकअप करेंगे। बट वीडियो में आगे जाने से पहले अगर पहली बार आए होंगे, मेरी कंटेंट आपको पसंद आ जाएंगे तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को, लास्ट में आपको पसंद आ जाएगा तो। सो, आप डायरेक्टली वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो, सबसे पहले मैं आईब्रो को फिल कर रही हूँ। मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी की आईब्रो की, जिसमें हमें जेल लाइनर मिलता है। आईब्रो फिल किस तरह से करें, नॉर्मली आपकी जिस कलर की आईब्रो, मेरी थोड़ी सी ब्लैक है, ज़्यादा ब्राउन भी नहीं है। एक एंगल ब्रश आपको ले लेना है एंड इस तरह से फिल करना है। आईब्रो की वीडियो भी मैं कभी ना कभी आखिर जरूर शेयर करूँगी। इसके बाद स्पूली की मदद से कॉम कर लेना है आपको। डन। अब आते आई ब्रशेस। मैं आपको एक एक करके ब्रशेस दिखाती हूँ किस ब्रश को क्या बोलते हैं। इसे हम बोलते हैं ब्लेंडिंग ब्रश। ये एकदम बड़ा सा ब्लेंडिंग ब्रश है एंड ये ब्रशेस पैक की है। इसे हम पेंसिल ब्रश बोलते हैं, जो कि छोटा सा आपको नज़र आ रहा होगा। इसको हम स्मॉल ब्लेंडिंग ब्रश बोलते हैं। जिनकी आईज छोटी रहती है उनके लिए, उनके लिए परफेक्ट है। इसे हम राउंड शेप ब्लेंडिंग ब्रश बोलते हैं। इसे भी हम ब्लेंडिंग ब्रश ही बोलेंगे, स्मॉल ब्लेंडिंग ब्रश। ये फ्लैट शेडर ब्रश हो गया। इसे भी हम फ्लैट ब्रश बोलते हैं, कंसीलर या फिर शिमरी शेड को अप्लाई करने के लिए। इसे भी हम ब्लेंडिंग ब्रश बोलेंगे। ये राउंड शेप में है। इसे हम डोम शेप में बोलेंगे, थोड़ा सा राउंड में है। इसे भी हम ब्लेंडिंग ब्रश ही बोलते हैं। सबका साइज़ अलग होता है गाइज। इसे हम फ्लफी ब्लेंडिंग ब्रश बोलेंगे। एंड ये जो मैंने लास्ट में आपको शो किए, ये राउंड शेप में एकदम स्टिप होते एंड एग्जैक्ट क्रीज पे आपके बैठेंगे। आई शेडो पैलेट मैं आपको शो कर रही हूँ। ये है डेली लाइफ फॉर एवर 52 की। इसमें 35 कलर है एंड इसमें आपको मैट कलर भी मिलते हैं, शिमरी मिलते हैं। मैट कलर हम किसको बोलते हैं, जो मैं अभी आपको दिखा रही हूँ, जिसमें कोई शाइन नहीं रहती है। जिस वाले आई शेडो में कोई शाइन नहीं आपको दिखती है ना, उसे हम मैट बोलते हैं।
जिसमें आपको थोड़ी सी साइन दिखती है इस तरह से। इसे हम सिमरी या फिर शैटन फिनिश में बोलते हैं। तो सबसे पहले ब्राउ बोन को मैं हाईलाइट कर रही हूँ, जो हमारी आईब्रो होती है ना उसकी जस्ट नीचे। कोई भी लाइट शेड का आप यूज़ कर सकते हो आई शेडो सिल्वर कलर में या फिर गोल्डन कलर में। अब आपको सबसे पहले एक लाइट शेड को लेना है इस पैलेट में से, जो कि मैट होना चाहिए, एंड एक ब्लेंडिंग ब्रश ले लेना है। मैं अफोर्डेबल यूज़ करूँ Bs mall की, ये अमेज़न पे आपको मिल जाएंगे। तो इस वाले शेड को मैंने लिया ऑरेंज टोन में है, एंड ये रहा मेरा क्रीज। आपको क्रीज समझना होगा, ये लाइन आपको नज़र आ रही है, इसे हम क्रीज बोलते हैं। हमें क्रीज पे कलर को देना होता है ट्रांजिशन शेड को। ट्रांजिशन शेड के लिए आप कोई सा भी लाइट शेड का यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं एक पेंसिल ब्रश की मदद से आपको दिखा रही हूँ कहाँ पे मैंने कलर को दिया है। ये बिगनर्स के लिए था। नेक्स्ट ब्रश में मैंने कलर को ले लिया, एक्सेसिव को डस्ट ऑफ कर देना है आपको, ब्रश में ज़्यादा नहीं लेना है। ब्रश को यहाँ से पकड़ना है आपको पीछे वाले पोर्शन से, इससे ग्रिप आता है। एंड इस तरह से आपको ब्लेंडिंग स्टार्ट करना है, anti clock, clockwise and circular. And मैंने जो आपको पेंसिल ब्रश से दिखाया ना एग्जैक्ट क्रीज पे कलर लगा के, वो बस बिगनर्स के लिए था। एक गाइडलाइन मैं आपको समझा रही थी कि आखिर कलर देना कहाँ है। ट्रांजिशन कलर के लिए आप पिंक का भी यूज़ कर सकते हो, लाइट ऑरेंज का भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि ये एकदम लाइट ऑरेंज कलर है, येलो कलर का भी यूज़ कर सकते हो। हमारी आईलिड कलर से दो से तीन डार्क शेड होना चाहिए। दूसरी आईज पे भी हमें इसी तरह से करना है, सर्कुलर मोशन में, एकदम सर्कुलर मोशन में, एकदम आराम से धीरे धीरे कलर को बिल्ड करना है। थोड़ा सा फिर से ले लीजिएगा वही कलर को एंड बिल्ड कीजिएगा। नेक्स्ट ये वाला डार्क शेड ले रही हूँ जो मैंने पहले लिया था उसके जस्ट नीचे है। इसको अप्लाई करना है आईब्रो की जो हमारी आर्च होती है ना, जहाँ से हमारा आईब्रो टर्न होता है उसके जस्ट पैरेलल, मतलब एकदम जस्ट पैरेलल रहना चाहिए। एंड अब आपको ब्लेंडिंग करना है थ्री बाय फोर तक, पूरा अंदर तक आपको नहीं करना है। एंड अगर आपको लग रहा है कि आपने ब्रश में बहुत ज़्यादा कलर को ले लिया है, बहुत बार मुझसे भी होता है, मैं ना थोड़ा ज़्यादा कलर ले लेती हूँ, तो घबराना नहीं है आपको, अपनी हैंड पे आपको थोड़ा सा इस तरह से स्वाइप कर लेना है, इससे जो भी एक्सेसिव कलर होगा ना वो हट जाएगा। अब घबराने की ज़रूरत नहीं है, अब आराम से ब्लेंड कीजिए। ब्लेंड कैसे करना है, सर्कुलर मोशन में, कुछ भी आपको नहीं आ रहा है ना, इधर से उधर ब्रश को कीजिए, यानी सर्कल बनाइए इस तरह से। I think आप समझ रहे होंगे। मैं एकदम धीरे धीरे कर रही हूँ, वीडियो को बिल्कुल फास्ट फॉरवर्ड मैंने नहीं किया है ताकि आपको समझ आए। I know जो जो प्रो होंगे, जिनको पहले से मेकअप आता होगा, उनको ये वीडियो नहीं पसंद आए या फिर बोरिंग लगे, बट जो बिगनर्स उनके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। नेक्स्ट मैं इन दोनों शेड को ले रही हूँ, pink and dark brown colour को। एंड मैंने दूसरा ब्लश लिया है जो कि राउंड, मैंने बोला स्ट्रिप होता है, एंड इसको एग्जैक्ट मैं क्रीज पे दे रही हूँ, एकदम क्रीज लाइन जो होती है ना मेरी, वहाँ दे रही हूँ। थोड़ा सा क्रीज लाइन को इंटेंस दिखाने के लिए हमें ना अपने क्रीज को थोड़ा सा डार्क दिखाना होता है, तो आप डार्क ब्राउन कलर ले सकते हो, पिंक कलर ले सकते हो, मरून कलर ले सकते हो, इवन डार्क चॉकलेट कलर भी ले सकते हो।
फिर से क्लीन ब्रश लेना है एंड ये दूसरा ब्रश है जो सबसे पहले मैंने आपको दिखाया था। अब एक क्लीन ब्रश की मदद से सारे एजेस को ब्लेंड कर दीजिए। बेसिकली हमने कितने कलर का यूज़ किया? फोर कलर का। एंड लास्ट में क्लीन ब्रश की मदद से सारा कुछ को ब्लेंड कर लेना है आपको। इससे जो भी हार्श लाइन होगी वो रिमूव हो जाती है। नेक्स्ट मैं ले रही हूँ ये वाला शिमरी शेड जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे दे दिया। ये गोल्डन कलर में ही है बट प्रॉपर गोल्डन नहीं है। आपको फ्लैट ब्रश लेना है एंड इस तरह से आपको अप्लाई करना है सिर्फ और सिर्फ सेंटर पे। हम ज़्यादा दूर नहीं अप्लाई करते शिमरी शेड को। हमारी जो आईब्रो की आर्च होती है ना, यानी कि जहाँ से हमारी आईब्रो टर्न होती है, बस वहीं तक आपको अप्लाई करना है। एंड क्रीज से ज़्यादा ऊपर आपको नहीं जाना है। एकदम सिंपल एंड बेसिक वाला आई मेकअप है, इसमें कोई कट क्रीज मैंने नहीं किया है या फिर कुछ भी ग्लिटर अप्लाई नहीं किया, बहुत सिंपल है। एंड ये eye shadow palette twenty three hundred rupees की है, बहुत अच्छी है। नेक्स्ट मैं इन दोनों शेड को ले रही हूँ सेकेंड वाले ब्रश में एंड इस तरह से आउटर कॉर्नर के पास मैं दे रही हूँ, ताकि हमने जो सिमरी शेड को अप्लाई किया है ना उसके बीच एंड मैट शेड के बीच कोई भी हार्श लाइन नज़र नहीं आए, बस हर कुछ ब्लेंड लगे। इस तरह से हल्का क्रीज को भी ब्लेंड कर लीजिएगा, बहुत हल्का। एंड आप देख सकते हो आई मेकअप हमारा अमेजिंग हुआ है। नेक्स्ट मैं ले रही हूँ लाइनर। ये लाइनर है ny bae की, बहुत अच्छी लाइनर मुझे लगी है। ये मेरा न्यू लाइनर है। इस तरह से आपको दोनों तरफ विंग निकाल लेना है परफेक्ट, मतलब एक जैसा आपको निकालना है। फिर इस तरह से आपको विंग क्रिएट करना है। आपको नीचे की ओर दिखना है। जब भी आप लाइनर ड्रॉ करते हो मिरर को नीचे की ओर रखा कीजिए एंड दोनों तरफ सेम लगा लिया कीजिए विंग एंड then धीरे धीरे ज्वाइन कीजिए। आपकी जो लेसेस की लेसेस होती है उससे जस्ट क्लोज आपको लाइनर को अप्लाई करना है। एंड अगर आपकी आइज़ में मेरी तरह छोटी है, ज़्यादा बड़ी नहीं है, तो आप ज़्यादा मोटी लाइनर को ड्रॉ मत कीजिए। अगर आप ज़्यादा मोटी लाइनर ड्रॉ कर दोगे तो आपका जो आई मेकअप है वो नज़र नहीं आएगा एंड आपकी आइज़ ओपन नज़र नहीं आएगी। बस हल्के हाथों से लाइनर ड्रॉ करना है। नेक्स्ट मैं ले रही हूँ इन चारों शेड को जो कि एग्जैक्ट मैंने क्रीज पे दिए थे, इसको मैं लोअर लैश लाइन पे दे रही हूँ। हल्का हल्का कलर आपको लेना है पेंसिल ब्रश की मदद से। हम ज़्यादातर पेंसिल ब्रश का ही इस्तेमाल करते हैं लोअर लैश लाइन को कंप्लीट करने के लिए, या फिर छोटा सा फ्लैट ब्रश या फिर स्मजर ब्रश। धीरे धीरे कलर आपको इस तरह से स्मर्स करना। आप चाहे तो डार्क कलर भी ले सकते हो, जैसे कि डार्क ब्राउन, बट मैंने नहीं लिया। अगर आपकी आइज़ मेरी तरह छोटी है तो आप ज़्यादा डार्क ना करें लोअर लैश लाइन को। नेक्स्ट मैं white Kajal यूज़ कर रही हूँ, ये है ny bae की white Kajal. अगर आपकी आइज़ बहुत ज़्यादा बड़ी है तो आप ब्लैक भी यूज़ कर सकते हो, छोटी है तो आप white Kajal यूज़ करो। White Kajal यूज़ करने से आपकी आइज़ ओपन नज़र आती है। नेक्स्ट आपको मस्करा अप्लाई करना चाहिए। मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ मेबलिन की मस्करा, ये हाइपर कर्ल है इनका वेरिएंट, बहुत तरह के मस्करा आते हैं मेबलिन में भी। तो इस तरह से मस्करा अप्लाई करने के बाद आपको हाइलाइटर यूज़ करना है इनर कॉर्नर के पास। मैं यहाँ पे मेबलिन की हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ एंड इस तरह से आपको शी बना के इनर कॉर्नर के पास हाइलाइटर को अप्लाई करना होता है। इससे आपकी आईज ओपन नज़र आती है, बड़ी बड़ी दिखाई देती है।
नेक्स्ट आपको फेक लेसेस अप्लाई करनी है तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ पैक की लेसेस, इसका नंबर है 58। ग्लू के लिए भी मैं यूज़ कर रही हूँ पैक की लेस फिक्सर। मैं हमेशा पैक के ही ग्लू का यूज़ करती हूँ। लेसेस मैं आपको दिखा रही हूँ कि कौन सा राइट आइज़ का है, कौन सा लेफ्ट आइज़ का है। तो सबसे पहले मैं राइट आइज़ पे लेसेस को अप्लाई करूँगी। इस तरह से आपको ट्विस्ट कर लेना है लेसेस को एंड आपको देखना है कि वो आपकी आइज़ में फिट हो रहा है या नहीं। मुझे थोड़ा सा बड़ा लग रहा है तो मैं थोड़ा सा कट करूँगी। फिर से मैं चेक करके आपको दिखा देती हूँ, आपको भी लग रहा होगा थोड़ा सा बड़ा। अब हम कट कैसे करेंगे? लेसेस को हम कट उस तरफ से करते हैं जिस तरफ से वो थोड़ी सी लंबी नज़र आती है। इस तरह से हल्का ही कट करना है, आपको ज़्यादा कट नहीं करना है। अगर आप ज़्यादा कट कर लोगे तो लेसेस आपकी बर्बाद हो जाएगी। कट करने के बाद आपको ग्लू अप्लाई करना है। ग्लू हम अंदर की ओर से अप्लाई करते हैं। ये पैक की ग्लू भी बहुत अच्छी, अगर आपको अच्छी लेस ग्लू ढूंढ रहे हो ना तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। इसके बाद आप इसको 30 सेकेंड या 40 सेकेंड के लिए रहने दोगे जब तक ये ड्राई नहीं हो जाए। इस तरह से आपको प्लकर में ले लेना है एंड आपको नीचे की ओर देखना है, बस लेसेस को टक कर देना है, यानी सेंटर पे रखना है। आप जैसे ही सेंटर पे रखोगे आराम से चिपक जाएगा। देन आप आउटर कॉर्नर के पास थोड़ा सा दाब देना फिंगर की मदद से, देन आप इनर कॉर्नर के पास इस तरह से प्लकर की मदद से यानी ट्वीज़र की मदद से प्रेस कर देना। बस आपका लेसेस आराम से लग चुका है। फिंगर की मदद से भी आप इस तरह से दबा सकते हो, इससे दोनों लेसेस मर्ज हो जाती हैं। दोनों तरफ मैंने लेसेस लगा ली है। लिपस्टिक के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ की अफशा हलाल की lipstick in the shade zero one. सारे जो प्रोडक्ट होते हैं ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नेम मेंशन कर दूंगी। एंड अगर आप इस आई शेडो पैलेट को लेना चाह रहे हो फॉर एवर 52 की, तो डेफिनेटली आप लोग ये I know 2400 या फिर 2300 की है, बट वर्थ बाइंग है। ये नॉन ब्राइडल, ब्राइडल, बिगनर्स हर किसी के लिए परफेक्ट है। एंड अगर आप आई मेकअप सीख रहे हो तो इस पैलेट से आप बहुत तरह के लुक क्रिएट कर सकते हो। एंड आप देख सकते हो लिपस्टिक लगाने के बाद मेरा होल लुक है। बेस मेकअप की वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे चली गई है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप चेक कर लीजिएगा। एंड फाइनल कंप्लीट रिजल्ट आप देख सकते हो, मेरी आइज़ कितनी ज़्यादा बड़ी लग रही एंड कितनी अच्छे से नज़र आ रही है। तो इसी तरह से आप आई मेकअप कीजिए बिगनर से, STEP BY STEP आप फॉलो करोगे तो आप आराम से आई मेकअप सीख जाओगे। नेक्स्ट वीडियो कमेंट करके मुझे बताइए आपको क्या देखनी है beginners series में। एंड मेरी वीडियो आपको पसंद आ गई होंगी तो please like share comment and channel को सब्सक्राइब। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मैं, बाय बाय एंड।